दोस्तों <clears throat> मैं घर आया तो पता चला कि IBPS RRB PO mains examination जो हुआ था उसका स्कोर कार्ड आउट हो गया है। आ, मसलन ये है कि जो क्वालिफाई कर गए हैं उनको स्कोर नहीं पता चलेगा। जो क्वालिफाई नहीं किए हैं वो पता चल जाएगा और आपको कट ऑफ़ भी दिख जाएगा। ठीक है आप अपने स्टेट का कट ऑफ़ देख सकते हैं। आ, मैं अपने Telegram चैनल पर उसको अपलोड कर चुका हूँ। लेकिन क्या आपने इंडिविजुअल सेक्शन के कट ऑफ़ को देखा? इंडिविजुअल सेक्शन की कट ऑफ़ की बात कर रहा हूँ। जनरल अवेयरनेस में सिर्फ़ दो मार्क्स कट ऑफ़ गया है और आता कितना है? चालीस मार्क्स। चालीस मार्क में से जनरल अवेयरनेस में सिर्फ़ दो ही मार्क्स कट ऑफ़ गया है। तो आप सोचिए दोस्तों कि कितना टफ पूछा गया था जनरल अवेयरनेस। मैथ्स में 4.75 गया है कट ऑफ़। रीजनिंग में I guess 10 गया है कट ऑफ़। दोस्तों मेंस इसीलिए कहा जाता है कि आपकी एक्यूरेसी अच्छी होनी चाहिए थी, ठीक है? जनरल अवेयरनेस जिस प्रकार से टफ पूछा गया था, ये एक्सपेक्टेड है कि IBPS PO mains में भी अगर आप लिखोगे तो कोई ना कोई कोई ना कोई क्या, इसमें तो पूरा समझ में ही आ जाता है दोस्तों कि जनरल नॉलेज और आपका जो क्वांट सेक्शन है, दोनों फिर से टफ पूछा जाएगा। हमारे पास वक्त है, हम प्रिपरेशन कर सकते हैं, आप प्रिपरेशन करिए, टफ कितना भी कुछ क्यों ना हो, लेकिन अगर आपकी एक्यूरेसी अच्छी है तो फिर आप अच्छा करोगे। कुछ लोगों ने तो शायद सेक्शन ही क्वालिफाई नहीं किया है, दो मार्क कट ऑफ़ गया है, बट फिर भी लोगों ने वो सेक्शन को भी क्वालिफाई नहीं किया है। तो आप सोचिए दोस्तों, उस हिसाब से हमको प्रिपरेशन करना पड़ेगा। खैर, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं अपना स्कोर कार्ड। आपका कितना स्कोर रहा कमेंट के सेक्शन में बिल्कुल लिखिएगा। नमस्कार।